गुट्लू यह क्या है कि यह देखो अलक्सा अलक्सा अरोधा तुम्हारा सिसी टीवी कैमरा कि उससे तुमको इसमें देखेंगे तुम क्या क्या कर रहा है ठीक है तो चलो इसको ओपेन करते हैं और देखते हैं यह सेटिंग कैसे होता है ठीक है उच्टू दोस्तों यह है अलक्सा का डिवाइस इसको मैं लिया हूं इससे मैं मोनेटर कर पाऊंगा अपने बेटे को जो कैमरा है दोनों कैमरा इसमें सेट अप करेंगे और क्यूंकि हर टाइम मोबाइल पर देखना पॉसिबल नहीं है तो इसलिए यह अलक्सा बहुत सारा मुल्टी पर्पस काम में यूज आ जाएगा हमारे लिए तो यही लिए है चलिए इसको ओन करते हैं और चेक करते हैं इसका सेटिंग कैसे होता है और आपको भी दिखाते हैं और इसका पूरा लिंक मैं आपको वीडियो में डाल दूँगा अगर इंटरेस्टेड है तो आप भी यह डिवाइस ले सकते हैं तो यह है इसका manual book इसमें पूरा दिया हुआ है कैसे setup करना है सारा instruction इसमें दिया हुआ है यह देख सकते हैं तो यह है इसको आपको दिखाते हैं और सारा जो color आता है उसका एक मतलब भी दिया हुआ है गया है तो इसको वाइपाई से connect करना होगा तो अभी देख सकते हैं यह पूरा manual है अभी इस manual को देखके इसको setup करते हैं तो यह देखिए पूरा device ऐसा दिखरा है इसमें volume बटन है और यह देख सकते हैं यह charger तो सारा setup दिया हुआ है अभी device को on करते हैं तो अभी इसको switch on किय हैं अब देख सकते हैं अभी यह ओन हो रहा है यह इंटर्नल इको शेट अप होगा अभी कुछ देर तक अभी दिखा रहा है लोडिंग यह देखिए यहां पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है दिखा रहा है गेटिंग यूर डिवाइस रेडी तो थोड़ा देर में यह रेडी हो जाएगा सेट अप के लिए यह देख सकते हैं प्रोग्रेस पार इसमें दिखाई दे रहा है तो तो वाइफाई ता भी मैं अपना WiFi कनेक्ट करोंगा तो मेरा यह है टॉकट मेरा WiFi है अभी इसको कनेक्ट करते हैं इसका पासवर्ट चाहिए होगा तो अभी मैं इस पे पासवर्ट डाल दिया हूं अभी रेजिस्टर्ट कर रहा है WiFi अ अभी आई है कि आप यह देख सकते है तो अभी ये पूरा सेटप हो गया है अभी इसके बार नेटवर्क के बार अगला सेटप करते हैं इसमें आप दिखसे हैं लैंगवेज वगेरा अपको जो भी सबह सेलेक्ट करना है तो इस इहां इंगलिस सेलेक्ट करना है नेक्स्ट यहां पर टाइम जोन सेलेक्ट करना है तो मेरा ग्रीनिच है उसके बाद डिवाइस नेम जो भी आपको रखना हो यहां पर बहुत सारा इंफोर्मेशन दिया हुआ है वो पढ़ना है पढ़ो नहीं तो आगे बढ़ो यह अपडेट बता रहा है अभी डिवाइस अपडेट हो जाएगा डिवाइस उसके बाद अगला सेटप चलू होगा जारा डिफिकल्ट नहीं है बस इसको इसको फॉलो कर बढ़ने रारा जो बहुत है और रहरा है कि अभी इस्टार्ट हो रहा है एक अग़्ित कर्राइब देखिए यहां पर सेटस्ट अप करना लिविंग रूम बेड्रूम ही जो सलक्त करना है तो अभी फिलाल हम सब्सक्राइब हए इस में लिविंग रूम उसके बाद प्र içत भी शेट अप करेंगे तो दोनों जगा कैमरा लगा हुए है बेड्रीम में और लिभीड रूम में तो दोनों जगा सेट अप करेंगे इसका उसके बाद कि यहाँ पर आप जो फोटो वगेरा अगर कुछ सलेक्ट करना है तो वह सब सलेक्ट कर सकते हैं यहां पर बहुत सारा ओप्शन दिया हुआ है कि जो स्क्रीन से बर होता है वो कैसा दिखना चाहिए और यहां पर आप देख सकते हैं इसको यह पूरी तरह से मॉनेटरिंग के लिए यूज होगा घर पे अगर कुछ भी एलान बगएरा सेट करना हुआ अबाकी गैमरा को कनेक्ट हुआ यूज इव झीज आपके लिए तो अभी लोडिंग हो रहा है यूज हो फो थोड़ा वेट करना हुगा अभी देखिए डिवाइस अपना इंटर्नल सेट अप स्टार्ट कर दिया है तो कुछ का इंटर्नल सेटर पर इसका ज्यादा है अभी देख सकते हैं अभी बच्चे का प्रोफाइल सेट करना है इस में तो मैं अभी प्रोफाइल सेट कर रहा हूं इसमें तो यह देखिए इस को अगर सेट किये हैं तो बच्चे को मोनेटर करना है तो उसका पारेंट के पास ज्यादा यह प्रिविलेज होना चाहिए ताकि बच्चे को कंट्रोल कर सके अभी यह जो आप देख रहे हैं QR कोड इसको स्कैन करके इसका आप डाउनलोड करना है पारेंट अप तो अभी इसका आप डाउनलोड करते हैं उसके बाद पिर आपको बताते हैं कि आगे क्या करना है यहां पर अभी फिलाल तो एक प्रोफाइल हो गया अभी अगर अपना प्रोफाइल अड करना तो यहां से हम अपना प्रोफाइल अड कर सकते हैं तो इसमें अपना नाम और जो भी डीटेल यहां पर डालना है आप डाल सकते हैं इसमें मेरा नाम जाएगा और बाकी date of birth जो आपका है वो आपका डाल सकते हैं उसके बाद फिर यह देखिए parent dashboard तो यहाँ पर लोग इन करना है आपको अपने credential से तो हम अपना credential से फिला लोग इन कर रहे हैं तो यह देख सकते हैं हम अपना password डाल दिये हैं और यहाँ पर OTP बगेरा मांगेगा तो वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है तो यहाँ पर जो मेरा OTP आया है अभी इसको डालेंगे बाकी आप एक्ष्ट्रा password भी set कर सकते हैं और यह verify करना है आपको OTP से तो अभी हम अपना OTP डाल दिये हैं तो अब अब यहाँ पर आपको इस्ट्रा डीटेल मुबाइल नमर वगएरा डालना है तो वो आप यहाँ से अपना मुबाइल नमर वगएरा setup कर सकते हैं तो बहुत कुछ असल ऐलक्सा से आप control कर सकते हैं including email message यह सब भी अगर पढ़ना हो तो वो भी आप instruction दे सकते हैं ऐलक्सा को तो यह सारा option बाद में explore करेंगे फिलाल मेरा major काम है कि हमको किसी से monitor करना है बच्चे को तो mobile में तो monitor करते ही हैं और जैसे कभी कोई काम कर रहे हो तो हर टाइम mobile हाथ में नहीं रख सकते हैं तो यह अपना setup रहेगा kitchen बगेरा में तो काना बनाते बनाते भी आप इससे मोनिटर कर सकते हैं बाकी अलेक्सा रिमाइंडर बगएरा के लिए भी काम में आएगा कि गैस चला हुआ है तो अलाम सेट करना है कि दस मिनट बाद गैस बन करना है मौर्निंग अलाम सेट करना हो गाना वाना से सुनना हो और भी डिवाइस को कंट्रोल करना हो तो सारा काम इससे हो जाएगा और बेस्ट चीज इसमें यह है कि इसमें डिवाइस भी दिया हुआ है तो पूरा आपको बस यह देखिए अभी पूरा फॉलो किये है टापो जो मेरा कैमरा था उससे मैं इसको अब देख सकते हैं पूरा सेट अप कर दिये हैं तो यह इस तर देना है कि living room view क्या है bedroom view क्या है तो वो हम कर सकते हैं तो मैं आपको अभी थोड़ा देर में यह जब सेट अप हो जाएगा तो उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैमरा व्यू कैसे दिखता है इसमें ऌंचर ड्लू सकते हैं तो यह बन्यद ग्रॉशब ढख सेट्एरी अलेक्श सौरस अलेक्सा व्यू वोग्यू ए लूशवर दियू एड्यू ग्यू चैक्श्जवर वड्यू कैसे तो लिविटों कैसे विभल दूब लिव ग्यू बड़क्श कैस्ट अलेक्श्यू आख ट झाल झाल